हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है while loop. कि while loop क्या है और ये किस तरह से काम करता है। While loop is the simplest loop of C plus plus language. ये C++ language का सबसे सादा सा लूप है। This loop execute one or more statements while the given condition remains true. कि ये लूप तब स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करता है जब आपकी जो कंडीशन है वो ट्रू होती है। अगर इसको फ्लो चार्ट की मदद से समझें तो इसका फ्लो चार्ट कुछ यूँ होगा कि आपके पास सबसे पहले ये कंडीशन आती है। अगर ये कंडीशन आपकी ट्रू होती है तो आप इस लूप की बॉडी को एग्जीक्यूट करते हैं। अब इस लूप की बॉडी के अंदर आपके पास एक स्टेटमेंट भी हो सकती है और एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स भी हो सकती हैं, और एग्जीक्यूट करने के बाद ये वापस अपनी कंडीशन पे चला जाता है और जब तक ये कंडीशन ट्रू होती है ये यहाँ पर ही घूमता रहेगा और बार बार ये जो लूप की बॉडी है ये एग्जीक्यूट होती रहेगी। लेकिन जैसे ये कंडीशन फॉल्स होगी ये लूप जो है वो एग्जिट हो जाएगा। तो इस तरह से ये जो while loop है ये वर्क करता है। It is useful when the number of iteration is not known in advance. कि while loop आप तब इस्तेमाल करते हैं जब आपको पहले से नहीं पता होता कि आपने कितनी दफ़ा अपने लूप को एग्जीक्यूट करना है। कि लेट्स सपोज आपने एक स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करना है लेकिन अभी आपको नहीं पता कि वो कितनी दफ़ा एग्जीक्यूट करनी है, पाँच दफ़ा करनी है, दस दफ़ा करनी है, बल्कि वो किसी फार्मूले के ऊपर या किसी वैल्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है जो अभी आपके पास नहीं है, जो यूज़र ने देनी है, तो वहाँ पर आप while loop का इस्तेमाल करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन है। अक्सर इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है कि while loop को आप कब इस्तेमाल करते हैं, तो आपने उन्हें ये बताना है कि आप इन्हें तब इस्तेमाल करते हैं जब आपको पहले से ना पता हो कि आपने कितनी दफ़ा लूप को एग्जीक्यूट करना है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके सिंटैक्स की कि प्रोग्राम के अंदर आप इसको किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। इसका सिंटैक्स क्यों है कि आप लिखते हैं वाइल कीवर्ड और फिर आप लिखते हैं अपनी कंडीशन और नीचे आप वो स्टेटमेंट लिख देते हैं जो आपने एग्जीक्यूट करनी है। ये सिंटैक्स है एक स्टेटमेंट के लिए, लेकिन जब आपने मल्टीपल स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करना हो उसके लिए आप ये सिंटैक्स का इस्तेमाल करते हैं कि वाइल कंडीशन और कर्ली ब्रेसेस के अंदर आप वो तमाम स्टेटमेंट्स लिख देते हैं जो आपने एग्जीक्यूट करनी है। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी वर्किंग की। First of all the condition is evaluated. सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस कंडीशन को इवेल्युएट करते हैं, इस कंडीशन को चेक करते हैं। If it is true the control enters the body of the loop and execute all statements in the body. अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो हम इस लूप की बॉडी के अंदर चले आते हैं और इसके अंदर मौजूद तमाम की तमाम स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट कर देते हैं। After executing the statements it again moves the start of the loop and evaluates the condition again. के बॉडी को एग्जीक्यूट करने के बाद ये दोबारा वापस इस लूप के टॉप पे चला जाएगा और इस कंडीशन को दोबारा चेक करेगा। This process continues as long as the condition remains true. कि ये काम उस वक्त तक बार बार होता रहेगा जब तक आपकी जो कंडीशन है ये ट्रू है।
When the condition becomes false the loop is terminated. और जैसे ये कंडीशन आपकी फॉल्स होगी, आपका ये जो लूप है ये एग्जिट हो जाएगा, ये टर्मिनेट हो जाएगा। while loop को समझने के लिए हम इसकी एक प्रोग्राम की एग्जांपल लेते हैं। प्रोग्राम की स्टेटमेंट है write a program that displays Pakistan for five times using while loop. क्या आपने स्क्रीन के ऊपर पाकिस्तान डिस्प्ले करना है पाँच दफ़ा? तो यहाँ आपको स्टेटमेंट से पता चल रहा है कि हमने एक काम को बार बार करना है। जब आपने कोई रिपीट करना है काम तो उसके लिए आप लूप का इस्तेमाल करेंगे। तो ये इसका कोड होगा, इसको समझते हैं। सबसे पहले हमने वेरिएबल ले लिया है इंटीजर एन। अब हमें पता है कि हमारे पास लूप के तीन स्टेप्स होते हैं। पहला इनिशियलाइजेशन, यहाँ पर हमने क्या किया है, n is equal to one, starting point बता दिया, इनिशियलाइज कर दिया है वेरिएबल को, इसे आप कहेंगे इनिशियलाइजेशन, कि एन वन से स्टार्ट होगा। अब आगे हमारे पास ये लूप लगा दिया है हमने, ये बेसिकली क्या है, while loop हमने यहाँ पर लगा दिया है और वाइल के अंदर हमने कंडीशन लिखी है कि जब तक एन की जो वैल्यू है वो लेस देन है फाइव से, फाइव से कम है, तब तक इसकी बॉडी को एग्जीक्यूट करो। अब फर्स्ट टाइम जब आएंगे एन की वैल्यू वन होगी, कंडीशन हमारी ये ट्रू हो जाएगी और हम सी आउट कर देंगे पाकिस्तान, यानी कि स्क्रीन के ऊपर आप पाकिस्तान डिस्प्ले कर देंगे। नीचे लिखा उन्होंने एन प्लस प्लस, यानी कि एन के अंदर एक इंक्रीमेंट कर दो। एन पहले वन था, अब ये एन हो जाएगा टू। अब दोबारा कंडीशन चेक होगी, ये कंडीशन फिर से ट्रू हो जाएगी, दोबारा हम पाकिस्तान डिस्प्ले कर देंगे और फिर एन में इंक्रीमेंट हो जाएगा, अब एन हो जाएगा थ्री। दोबारा ये कंडीशन चेक करें तो एन अभी भी फाइव से लेस देन है, तो हम अगेन पाकिस्तान स्क्रीन के ऊपर शो कर देंगे और फिर इसमें इंक्रीमेंट कर देंगे, एन इज इक्वल हो जाएगा फोर। अब अगर आप देखें तो ये कंडीशन आपकी फिर से ट्रू होगी, तो आप पाकिस्तान डिस्प्ले करेंगे, फिर इंक्रीमेंट करेंगे, एन इज इक्वल टू फाइव। अब देखें तो एन इज इक्वल टू फाइव, ये भी कंडीशन ट्रू है, तो अगेन पाकिस्तान डिस्प्ले होगा और आपके पास एन में इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो अब आपकी जो वैल्यू है वो हो जाएगी सिक्स। अब जैसे ही एन की वैल्यू सिक्स होगी, अब अगर हम इस कंडीशन को चेक करें तो एन ना तो फाइव से लेस देन है और ना ये इसकी इक्वल है, यानी ये कंडीशन फॉल्स हो रही है। तो जैसे ये कंडीशन फॉल्स हुई, आपका ये जो लूप है ये टर्मिनेट होगा और साथ ही आपका जो प्रोग्राम है ये भी ख़त्म हो रहा है। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आपने देखा कि पांच दफ़ा आपको पाकिस्तान डिस्प्ले हो गया और यही हमारी स्टेटमेंट थी। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि आप while loop का इस्तेमाल कब और कैसे करते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.